ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपके राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी क्रश्न हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर मिंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफले पंदरा अगस्त दोहजार तेईस मंगलवार का दिन है अधिक मास रावन महा के कृष्णपक्ष की चतुरदशी थी थी है मंगला गोरी वरत इस दिन रहेगा दोपहर 12 बज के 43 स्मिनिट से अमावस्या लग जाएगी इस प्रकार इस दिन भी मध्यान व्यापिनी अमावस्या रहेगी हलाकि अमावस्या दो दिन रहेगी लेकिन सुर्योदय व्यापिनी जो अमावस्या है वो 16 अगस्त को ही रहेगी तो यदि आप चाहें तो 15 अगस्त के दिन भी अमावस्या का कर्म संपन्न कर सकते हैं 15 अगस्त के दिन हमारे देश का स्वतंत्रता दिवस मनाय जाता है तो आपको और पूरे देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुपकामनाई और बधाईया मंगला गोरी वरत के साथ पुष्य नक्षत्र होगा करक राशी में चंदरमा बिराजित रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में होंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साभित होगा अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यख हो तो गुड़ खाकर के यात्रा औरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दोपार तीन बजे से लेके साड़े चार बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल का निर्णे आप अपने एक्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई शेत्रों में माना जाता है और कई शेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की करक राशी में वहीं चंद्रमा भी करक राशी में मंगल ग्रह सिंग राशी में बुद्ध ग्रह सिंग राशी में देव गुरु ब्रहस पती जो की मेंस राशी में शुक्र ग्रह करक राशी में, शनिरेव कुम्ब राशी में, राहुग्रा मेस राशी में तथा केतु ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक गरह गोचर के अनुसार मेश मितुन सिंग तुला धनु एवं मीन ये छे राशियां सबसे दिखभागी शली रहने वाली है करिक्षेत्र में इनको उन्नती और प्रगती के उत्ताम अफसर मिल सकते हैं धनलाब के सांसान जो भी जुम्मेदारी इनको दी जाएगी उसमें ये सफलता पूर्वक आगे बढ़ेंगे सुर्योदय सुबह 6 बजे होगा सुर्यास्त शाम को 6 बच के 50 मिनिट पर होगा चंद्रोदय 5 बच के 47 मिनिट पर होगा चंद्रमा का अस्त 7 बच के 2 मिनिट पर होगा शुब मोहर्त सुबह 9 बजे से लेकर के 1 बच के 30 मिनिट तक 4 लाव और अमरत का चोगड़ा रहेगा तथा दोपर पश्चात 3 बजे से साड़े 4 बजे तक शुब का चोगड़ा रहेगा इस दोरान आप कोई भी शुब कारी करेंगे मंगल कारी करेंगे तो उसमें आपको अधिक से अधिक फाइडे का संयोग बन सकता है अब हम आपको मेस से ले करके मीन सभी बारा राशिवा लोकाद देनिक राशिफल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और देखने के पस्चात अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की दिन उन्दाती कारक है आपकी प्रतिभाव योग गिता के अनुर्फार आपको अपने कारियों के उचित परिनाम प्राप्त होंगे कामकाज तथा केरियर को महत्तु देंगे परंतु पहली प्रात्मिकता आपकी परिवार ही रहेगी आपकी संतान को लेकर के आपको फाइदा होगा तथा संतान की प्रगत्ती के भी शुब समाचार आपको प्राप्त होंगे उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं ब्रशब रासी की अज आप अपनी जिम्मेडारियों को बखुबी अंजाम देंगे साथ ही आपकी अपनी होबी संबंदी कारियों में रुची रहेगी घर के बड़े उजुर्गों का प्रेम तथा आशिरवाद बना रहेगा सामाजिक कल्यानकारी संस्था में आपका उत्तम योगदान रहेगा जिसकी वज़े से आपकी प्रसंसा होगी दूसरों की पारिबारिक मामलों में उलजने से आपको बचना चाहिए अनथा आपको नुकसान हो सकता है उपाई के रूप में किसी भी गरिब व्यक्ति को आटा या गेहूं का दान करेंगे तो आपका दिन शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की कोई शुब समयचार मिलने से मन में प्रसनता बनी रहेगी धन की आवक जावक लगी रहेगी और परिवार के सांथ किसी धार में कत्वा सामाजिक आयोजन में भाग लेने का आउसर भी प्राप्त होगा विवाह योग्य व्यक्तियों की विवाह की बात आगे बढ़ेगी दिन के दूसरे पक्ष में कोई ऐसा समाचार मिलेगा जिससे घर में जो है खुशिया अचानक व्याप्त हो जाएगी कारिक्षित्र में पहले जो आपने मेहनत की थी उसके उत्तम परिणाम भी आपको देखने को मिलेंगे उपाई के रूप में मचलियों को आटे की गोलियां डालना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की इस समय दिल की बजाए दिमाग से काम लेने की अवशकता है गरह स्थितियां आपके पक्ष में बनी हुई है अतहाब अपने काम को पूरी गंभीरता वसंजगीदी से अंजाम दे भविशी को लेकर कोई सकारात्मक योजना बनेगी शाश्की कारियों को सुलजाने के लिए किसी अनुभव विक्ति का सहयोग आपको मिलेगा जिससे उलजे हुए सभी काम आपके सुलज जाएंगे और कुछ लोग आपके खिलाप नकरात्मक वातावरन बनाने का प्रयास करेंगे लेकिन वो सफल नहीं हो पाएंगे उपाई के रूप में यदि आप भोजन के बाद में कोई भी फल खाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं सिंग राशी की किसी प्रतिष्ठित व्यक्ती से मुलाकात आपकी सफलता के द्वार खोलेगी धार्मिक क्रिया कलापों में भी आप व्यस्त रहेंगे लोगों के साथ मेल जोल बड़ेगा तथा पुराने तनाव से आपको मुक्ती मिलेगी यह समय अपनी आर्थिक सिती को मजबूत करने का है इसलिए पूरी महनत से अपने कारियों के परती समर्पित रहे दूसरों के मामलों में ज़्यादा इंटर्फेर करने से आपको नुकसान हो सकता है और उपाई के रूप में यदि आप गाय को मसूर की डाल रूटी के साथ रख करके खिलाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आज दिन पूर्णताः व्यस्तत हैगा और शाशकी कारियों में आपको बड़ी सफलता और विजय हासिल होगी अब अपनी सुजबूज द्वारा अपने विरोधियों को परास्त करने में सक्षम रहेंगे तथा अपनी क्षमता को कारियर, प्रोफेशन, और ध्यात माधी कारियों में लगाएंगे रूजमर्णा के देने कारिय बड़ी आसानी से पूर्ण होते जाएंगे परन्तु कई मामलों में धैर इसे काम लेने की आउशक्ता है जल्दबाजी तथा लापरवाही की वजह से कारियों में किसी प्रकार की रुकावट आ सकती है अर्थिक मैमलों में इस्थितिया आपके पक्ष में नहीं है इस समय फिजूल खर्ची पर नियंतरन आपको रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आपको अपने कारियों के सकारत्मक परिनाम हासिल होंगे इसलिए अपने कारियों के प्रती पूरी तरह निस्ठागान रहे सांथी सामाजिक गति विदियो में भी आपकी उपस्तिती बनी रहेगी भूमे भवन भाहन खरीत फरोक्त का काम भी संपन हो जाएगा ध्यान रखे कि आपका ही कोई नजदी की मित्र आपके खिलाप कोई शडियंत्र फेला सकता है इसलिए ऐसे लोगों से बचना आपके लिए बहुत आवश्य होगा और विध्यार्तिय अपने लक्ष को ध्यान में रख करके आगे बढ़ेंगे तो आवश्य ही उनको फाइडा होगा और उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में कच्चा दूद और गंगा जल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक दो होगा भगिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आज अपना ध्यान भावी लक्ष की और पूरी तरह आपके अंद्रित रखे आपको उजित परिणाम हासिल होगे और अपने आप में चमतकारिक रूप से उर्जा और आत्मेश्वास आप महसूस करेंगे लोगों से संपर्क करने का दाइरा आपका बढ़ेगा और आपको लाभप्रद इस्तितियां निर्मित होगी परन्तो अपनी दिन चरिया संबंदित कारियों को व्यवस्थित पूर्ण तरीके से निप्टाने का प्रयास करें व्यस्तिता के बावजोच सामाधी कारियों में आपका ध्यान बना रहेगा कोई भी काम जल्द बाजी न करे और व्यवसाय में बदलाव या परिवर्तन की संभाव नाए प्रभल होगी कभी कभी मंदी की वज़े से मन आपका विचलित हो सकता है और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में सिंदूर चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की समाई पिछली गलतियों से या कमियों से सीख लेकर के आगे बढ़ने का है जो महनत आज आप करेंगे उसके दूर गामी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे अपने नजदी की संबंदों को आपको बरकरार रखने की आवशक्ता होगी अपने जीवन में किसी प्रकार की कोई नई शुरुबात भी आप करेंगे कभी कभी फालतू कामो और दोस्तों के साथ घूमने फिरने में आपका समय वितित होगा जल्दबाजी में कोई भी नड़ने न करें और उपाई के रोप में लाल कुंकुं का तिलक लगा करके निकलना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज आप अपनी लोगपृता के साथ साथ अपने संपरकों को भी बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहेंगे नए मित्र नए लोग आपके जीवन में आ सकते हैं जिनके माध्यम से आपको एक नई शुरुबात करने का आउसर मिलेगा अपने व्यक्तित्तों को आपको और अधिक प्रभावी बनाना चाहिए अज किसी भी प्रकार का लोन या उधार लेने की योजना न बनाएं क्योंकि भविश्य में उसे चुकाने में दिक्कते आपको उत्पन हो सकती है सांथी किसी भी व्यक्ति के साथ धन संबंदी लेंदेन बिल्कुल न करे कई बार ज्यादा सोच विचार करने से हाथ से कोई काम निकल सकता है इसलिए ऐसे कारियों से आपको साउधानी बरतना चाहिए और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं कुम्बराशी की आज कई प्रकार की गती विदियों में आपकी व्यस्तदा बनी रहेगी सांथी सामाजिक दाईरा बढ़ेगा कहीं से मन मताबिक आपको फाइदा भी होगा धनलाब होगा रुका हुआ पैसा भी मिलेगा मैंसम्मान के साथ साथ संतान की उन्नती और प्रगती के समाचार भी आपको प्राप्त हो सकते हैं अंजान व्यक्ती से साउधान रहे पैसो का लेंदेन करते समय परम साउधानी की आउशकता होगी नए लोगों से व्यभार करते समय भी आपको बच करके रहना चाहिए और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में गुर चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज का दिन पारिवारिक तथा आर्थिक दोनों दरश्टी से शुपल प्रदान करने वाला है व्यक्तिगत कारियों में सफलता मिलने से मानसिक शंती आपको अनुभो होगी कठिन से कठिन कारियों के परिणाम आप अपनी दरण निश्चय सक्ती से निकालने में सक्षम हो जाएंगे कभी-कभी दूसरों की बातों में आकर आप अपना नुक्सान कर सकते हैं इसलिए इस प्रकार के कारियों से आपको साउधान रहना चाहिए जल्दबाजी में कोई भी निर्णे न करे कोई ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आ सकता है जो आपको सही सलह देगा जिसके कारण आपको आगे चल करके बहुत अधिक फाइदा हो सकता है और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप मिस्री और सोफ खां लेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा कमिन करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी करश्कन सादर धन्यवार